Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी के registration स्टार्ट हो चुके हैं, तो जिन कैंडिडेट को all India quota, open seats, deemed university इनमें admission लेना है mbbs, bds या फिर बीएससी नर्सिंग कोर्सेज के लिए, तो वो ये application form अप्लाई कर सकते हैं। इनकी लास्ट डेट ट्वेंटी फोर्थ जनवरी ट्वेंटी टू रखी गई है। तो इस वीडियो में मैं आपको step by step process बताऊंगा कि कौन से कॉलम में कौन सी डिटेल फिल करनी है। तो सबसे पहले आपको एमसीसी की वेबसाइट पर विजिट करना है। यहाँ पर ऑनलाइन registration का ऑप्शन मिलेगा, उस पर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले रजिस्टर्ड कैंडिडेट साइन इन का ऑप्शन मिलता है। अगर हमने पहले registration कर रखा है तो इसमें रोल नंबर और पासवर्ड फिल करके, सिक्योरिटी फिल करके साइन इन करेंगे तो हम इसमें लॉगिन हो जाएंगे। लेकिन हम तो यहाँ पर न्यू registration कर रहे हैं, तो न्यू कैंडिडेट registration पर क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपसे I agree का पूछा जाएगा। यहाँ पर I agree करने के बाद में ऑटोमेटिक प्रोसीड हो जाएगा आगे। प्रोसीड होने के बाद में आपने यहाँ पर रोल नंबर फिल करना है, एप्लीकेशन नंबर फिल करना है, candidate name, mother name, date of birth और ये सिक्योरिटी पिन फिल करने के बाद में आपने सबमिट करना है। तो जैसे ही आप सबमिट करोगे, जो डिटेल आपने फिल की है वो यहाँ पर आ जाएगी। यहाँ पर मोबाइल नंबर शो होंगे और ईमेल आईडी शो होगी। ये मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वो शो होती है जो आपने एनटीए की वेबसाइट पर registration करते समय दिया था। इसमें ये ऑप्शन नहीं है कि आप नया मोबाइल नंबर ऐड करें या नए ईमेल आईडी ऐड करें, तो ये यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम है। तो जिन कैंडिडेट के पास में मोबाइल नंबर ये फंक्शनल नहीं है, वो कैंडिडेट अपने या तो सिम को एक्टिवेट कर लें या फिर उनका मोबाइल बंद हो गया है तो उसमें रिचार्ज वगैरह करके उसको फंक्शनल कंडीशन में कर लें। ईमेल आईडी अगर नहीं है, बंद हो गया है, तो इसी नाम से जो इसमें ईमेल आईडी आपने दिया था फॉर्म में, उस ईमेल आईडी पर आपने ये ईमेल आईडी भी फंक्शनल कर लें, दोबारा बना लें इसी नाम से ईमेल आईडी। अब यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर ईमेल आईडी और मोबाइल पर ओटीपी आते हैं, हालांकि ओटीपी सेम ही आते हैं, लेकिन आपको इन दोनों में से एक तो फंक्शनल करना ही होगा, क्योंकि बार-बार आपके पास में जब भी आप साइन इन करेंगे तब ओटीपी फिल करने के बाद ही आगे प्रोसीड कर पाएंगे जो भी आप एक्टिविटीज करेंगे। इसके बाद में आपने यहाँ पर पासवर्ड चूज करना है। पासवर्ड चूज करने के बाद में कंफर्म पासवर्ड देना है और सिक्योरिटी पिन डाल के सबमिट एंड नेक्स्ट करना है। मैं आपको यहाँ बता दूं कि जो आप पासवर्ड चूज करेंगे उसमें एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, स्मॉल लेटर भी होना चाहिए और इसमें ये लेटर होनी चाहिए, सॉरी फिगर भी होनी चाहिए और एक स्पेशल करेक्टर होना चाहिए। तो पासवर्ड आप इस प्रकार से कर सकते हैं, जैसे मैं अपने नाम से कर रहा हूं, जैसे मैं C H O P R A कर रहा हूं तो सी में एक कैपिटल कर दिया, उसके बाद में एक स्पेशल करेक्टर के लिए मैंने अंडरस्कोर या एट दी रेट ऑफ दे दिया, फिगर के लिए 2020 दे दिया। तो इस प्रकार से आप ये पासवर्ड कर सकते हैं। यहाँ पर इसमें कंडीशन भी दी गई है। पासवर्ड यहाँ क्रिएट करने के बाद में सिक्योरिटी पिन आपने फिल करना है, उसके बाद में सबमिट पर क्लिक करना है। तो सबमिट पर क्लिक करने के बाद यस और नो का ऑप्शन पूछा जाएगा। यहाँ आपने यस का ऑप्शन देना है। यस का ऑप्शन देने के बाद आगे आपको यहाँ पर मोबाइल और ईमेल आईडी वेरीफाई करना है। तो आपके मोबाइल पर ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ आपने फिल करना है। ईमेल पर भी ओटीपी आता है, हालांकि ये दोनों ओटीपी सेम ही होते हैं। मोबाइल पर आ गया तो दोनों यहाँ सेम फिल कर दो। उसके बाद में सिक्योरिटी पिन फिल करने के बाद में वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे, आपका mobile number, email ID verified हो जाएगा और आगे आपका registration कंप्लीट हो जाएगा। registration कंप्लीट होने के बाद में अभी आपने यहाँ पर application form फिल करना है। तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसके अंदर आपने जो स्टेप्स आगे फिल करनी है उसमें होगा application form, sorry registration form आपका कंप्लीट हो गया है। उसके बाद होगा application form, क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपने डालनी है, फिर सिलेक्शन ऑफ counseling डालना है, कॉन्टैक्ट डिटेल डालनी है और फिर उसके बाद में फाइनल सबमिट कर देना है। राइट साइड में देखें तो हम registration form, fill application, fill qualification detail और इसके बाद में जो आ रहा है उसमें contact detail, select counselling, sorry select counselling, फिर फिल कॉन्टैक्ट डिटेल और प्रीव्यू एंड फाइनल सबमिट। मत इस प्रकार के ये टेब्स होंगे आगे जो आपने फिल करने हैं। आपका यहाँ पर registration कंप्लीट हो चुका है। अभी आगे यहाँ नीचे लिखा है फिल application form, यहाँ पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपने सिंपल सी इसमें कुछ डिटेल्स हैं वो फिल करनी है। जैसे जेंडर आ, आ गया यहाँ पर, नेशनलिटी आ गया, रिलीजन आ गया, आपने यहाँ फिल करना है, कैटेगरी आ गया। अब कैटेगरी के अंदर क्या है कि इसमें जनरल कैटेगरी भी साथ ही दी हुई है। जिन कैटेगरी की जनरल कैटेगरी ओनली, जिन कैंडिडेट की जनरल कैटेगरी है वहां यहाँ जनरल ही शो करेगा, लेकिन जिन कैंडिडेट की ओबीसी कैटेगरी है वहां जनरल भी शो करेगा, ओबीसी भी शो करेगा। तो आप जनरल का ऑप्शन भी चूज कर सकते हैं, इसमें ओबीसी का भी कर सकते हैं। इसके बाद में जिन कैंडिडेट की ईडब्ल्यूएस है, एससी एसटी है, उनकी कैटेगरी के साथ साथ जनरल भी इसमें दिखाता है। इसमें यह ऑप्शन है कि अगर किसी कैंडिडेट के मान लो फॉर्म फिल करते समय कैटेगरी दूसरी थी, उसे जनरल में कन्वर्ट करना चाहता है तो यहाँ जनरल का ऑप्शन वो दे सकता है यहाँ पर।
सब कैटेगरी डिटेल्स में यहाँ जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो सबसे पहले नोट एप्लीकेबल का उसमें ऑप्शन आएगा। इसके बाद में जो paramilitary forces, Indian army, Indian BSF, Indian CRPF, तो इस प्रकार से अगर इसके लिए आप एप्लीकेबल हैं, यानी कि आपके फादर इनमें सर्विस कर रहे हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन दे सकते हैं। यहाँ पर पुलिस के लिए भी यहाँ ऑप्शन है और पैरामिलिट्री फोर्सेज के लिए भी है, आर्मी के लिए भी है, तो वो आप अपने हिसाब से यहाँ दे सकते हैं इसमें। वैसे इसका कोई इतना ज्यादा बेनिफिट मिलता नहीं है। अब हम बात करें आगे, अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यहाँ यस और नो कर सकते हैं। और अदर इंफॉर्मेशन में अगर आप एएफएमसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ आपको यस करना पड़ेगा, तभी आगे ये हाईलाइट दिखाएगा। अगर यहाँ पर नो कर दोगे तो फिर ये आगे ऑप्शन नहीं है आपका एएफएमसी चूज करने के लिए। तो अगर आप एएफएमसी में admission लेना चाहते हैं तो यस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, इसके अंदर जो आगे की डिटेल्स है वो इसमें यस और नो पूछा जाएगा, तो आपने यहाँ पर यस कर देना है। तो जैसे ही यस करेंगे आपकी दूसरी स्टेप कंप्लीट हो गई है application form की। अब आपने क्वालिफिकेशन डिटेल्स फिल करनी है। तो क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करने के लिए आपने ट्वेल्थ की यहाँ कुछ डिटेल डालनी है। सबसे पहले स्कूल ओब्लिक स्टेट डालना है। अब इसमें स्कूल ओब्लिक स्टेट में जैसे ही आप ड्रॉप डाउन करेंगे तो इसमें तीन चार कंडीशन आती है। सबसे पहले वो आती है कि आपने क्या दिल्ली से एनसीटी दिल्ली से ट्वेल्थ पास कर रखा है, एक कंडीशन वो है। दूसरी कंडीशन ये है कि क्या आपने जामिया से टेन प्लस टू कर रखा है। इसके बाद में तीसरी कंडीशन ये है कि आपने एएमयू से टेन प्लस टू कर रखा है, ट्वेल्थ कर रखा है। और चौथी कंडीशन ये है कि अदर से। तो इनमें जो आपके लिए एप्लीकेबल है, आपने अगर ट्वेल्थ क्लास दिल्ली से कर रखा है तो आपने यहाँ एनसीटी दिल्ली सेलेक्ट करना है। दूस, उसके अंदर दिल्ली जब आप सेलेक्ट करेंगे तो अदर देन जामिया भी लिखा हुआ है। अगर आपने जामिया से कर रखा है तो जामिया वाले पर सेलेक्ट करना है, एएमयू पर करना है। एएमयू से ट्वेल्थ पास किया है तो एएमयू सेलेक्ट कर देना है। अगर आपने अदर से किया है तो इसमें अदर सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद में मैं यहाँ पर आपको सेलेक्ट करके बताता हूँ कि मैं NCT of Delhi other than Jamia, यानी कि मैंने दिल्ली से ट्वेल्थ पास कर रखी है, जामिया से नहीं कर रखी, तो इस कंडीशन में क्या फिल करना है। इस कंडीशन में पासिंग स्टेट स्टेटस करना है, जिसमें सेलेक्ट करेंगे तो पास्ट का ऑप्शन आएगा। पासिंग ईयर सेलेक्ट करना है, रोल नंबर फिल करना है। इसके बाद में पासिंग जो स्टेट है वो करना है, वो एनसीटी दिल्ली अपने आप आ जाता है, और स्कूल का नाम और एड्रेस लिखना है। बस इतनी सी डिटेल आपने फिल करनी है। नीचे इसमें कंडीशन दी गई है कि जो कैंडिडेट दिल्ली से जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ कर रखा है, वो इंटरनल कोटा के लिए एप्लीकेबल है, ये कंडीशन इसमें नीचे दी गई है। इसके बाद में नीचे इसमें एक ऑप्शन और पूछा जाता है कि आप दिल्ली से इलेवन ट्वेल्थ पास कर रखी है तो इसमें यस का ऑप्शन देके सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। तो ये तो हो गया जिन कैंडिडेट ने दिल्ली से इलेवेंथ और ट्वेल्थ पास कर रखी है उन कैंडिडेट के लिए। अब जिन्होंने जामिया से कर रखी है तो वो जामिया का ऑप्शन देंगे, आगे पासिंग स्टेटस दे देंगे, पासिंग ईयर दे देंगे, रोल नंबर दे देंगे। इसके बाद में पासिंग स्टेट अपने आप आ जाएगा, स्कूल नेम और एड्रेस दे देंगे। नीचे ये जामिया के लिए कंडीशन लिखी हुई है कि जिन्होंने जामिया से ट्वेल्थ पास कर रखी है वो कैंडिडेट किसके लिए एलिजिबल हैं counseling के लिए। अब इसमें आगे जामिया की कंडीशन के बाद में हम देखते हैं तो इसमें आगे मैं यहाँ फिल कर देता हूं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। तो अगर किसी कैंडिडेट ने ट्वेल्थ क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ एएमयू से पास कर रखी है तो ये उनके लिए ऑप्शन है ड्रॉप डाउन का। ये मैं वो ड्रॉप डाउन वाले ऑप्शन ही बता रहा हूं आपको, पहला ही ऑप्शन जिसमें ड्रॉप डाउन करेंगे तो आप। इसके बाद में यहाँ सेम चीज वही भरनी है, स्कूल एड्रेस वगैरह, और इसमें यूपी स्टेट अपने आप आ जाएगा, स्कूल के पिन कोड भरने हैं। इसके बाद में इसमें कंडीशन दी गई है कि एएमयू से आपने अगर ट्वेल्थ पास कर रखी है तो आपकी क्या-क्या कंडीशन है इंटरनल कोटा के लिए। यहाँ आपने इनरोलमेंट नंबर फिल करने हैं जो आपने अगर एएमयू से कर रखा है तो। अब यहाँ पर आगे यस का ऑप्शन देना है और यस का ऑप्शन देने के बाद में यहाँ पर आपको सेलेक्ट counseling चूज करनी है, मतलब कि आप किस किस के लिए counseling करवाना चाहते हैं। तो इसमें है ऑप्शन all india quota है, डिम्ड है, एएफएमसी है और ओपन सीट्स है जिसमें एम्स, बीएचयू, इसके बाद में जे इसमें हो गया ये जिपमर हो गया ओपन seat में, तो ये ओपन seat के लिए है। और नेक्स्ट ऑप्शन है बीएससी नर्सिंग सेंट्रल इंस्टीट्यूट में, जो आठ सेंट्रल इंस्टीट्यूट हैं बीएससी नर्सिंग के लिए, तो उसके लिए ऑप्शन है। तो इसमें आपको यहां सेलेक्ट करना है कि आपने किसके लिए counseling करवानी है। इसमें ऑल इंडिया का तो ऑप्शन सारे दे ही देना है, सभी कैंडिडेट ने ऑल इंडिया का तो ऑप्शन देना ही है क्योंकि इसमें कोई अलग से fees लगती नहीं है, तो आप ऑल इंडिया का ओपन seat का ऑप्शन दे सकते हैं। मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आप एएफएमसी में admission लेना चाहते हैं तो पहले वहां आप यस करेंगे तो ये हाईलाइट होगा। मैंने यहाँ नो किया था तो ये हाईलाइट नहीं हुआ था, वहां यस कर देंगे तो एएफएमसी में admission लेना चाहते हैं तो आप इस पर भी चेक बॉक्स पर टिक कर देंगे। तो जो फॉर्म फिल करेंगे एमसीसी का वो तो all india quota के लिए अप्लाई कर ही दे, all india quota पर टिक कर ही दे क्योंकि इनका कोई एक्स्ट्रा चार्ज लगता नहीं है और all india quota में तो पार्टिसिपेट करना ही होता है। तो जिस कैंडिडेट को नहीं करना होता है वो इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन फिर भी all india quota पर आप सेलेक्ट कर दें इसमें। इसके बाद में all india quota पे सेलेक्ट करने के बाद में अगर आप all india quota में सेलेक्ट करते हैं तो जो जनरल के कैंडिडेट हैं उनकी fees इलेवन थाउजेंड रुपीज लगेगी, जिसमें टेन थाउजेंड सिक्योरिटी मनी है, वन थाउजेंड registration fees है जो नॉन रिफंडेबल है। जो सिक्योरिटी fees है वो आपकी रिफंडेबल है। अगर आप all India quota deem all India quota के साथ में डिम्ड करते हैं, इन सब के साथ अगर डिम्ड करते हैं तो इसमें आपको दो लाख पांच हजार रुपए डिपॉजिट करने होंगे। दो लाख पांच हजार का मतलब है कि इसमें इसमें दो लाख पांच हजार रुपए डिपॉजिट करने होंगे। दो लाख रुपए इसमें सिक्योरिटी मनी है और पांच हजार रुपए डिम्ड की कंडीशन में registration fees है। जो कैंडिडेट दोनों के लिए counseling करवाना चाहते हैं, all india quota और डिम्ड के लिए, उनको दो लाख पांच हजार मैक्सिमम ही डिपॉजिट करना है। यानी कि उनको दो लाख पांच हजार करने के बाद में उनको अलग से all india quota के लिए ग्यारह हजार रुपए डिपॉजिट करने की आवश्यकता नहीं है। ये जो दो लाख पांच हजार है ये सभी कैटेगरी के लिए समान ही है। तो इस प्रकार से आप इसमें चूज कर लें कि आपको all india quota से counseling करवानी है या डिम्ड के लिए भी पार्टिसिपेट करना है। यहाँ दो ही कंडीशन रखें, अगर आपको डिम्ड के लिए पार्टिसिपेट करना है तो यहाँ पर आप डिम्ड पर टिक कर दें ताकि आप ऑल इंडिया में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आप डिम्ड में नहीं करना चाहते हैं तो all India open seat इन पर आप क्लिक कर दें। यहाँ पर आप बाद में भी एक ऑप्शन आता है रीसेट ऑप्शन का, तो इसमें आप अगर सोचते हैं कि मेरे को बाद में अगर ऑल इंडिया के लिए आपने अप्लाई किया है, eleven thousand rupees fees deposit की, आप डिम्ड के लिए करना चाहते हैं तो रीसेट registration का ऑप्शन अवेल करके आप कर सकते हैं, बाद में डिम्ड के लिए registration कर सकते हैं। लेकिन ये फैसिलिटी आपको एक ही बार मिलेगी, ये आपको पूरी counseling में एक ही बार फैसिलिटी मिलेगी, इसको बार बार यूज नहीं करें। अब यहां पर मैंने टिक कर दिया है, all india quota के लिए टिक किया है, डिम्ड के लिए किया है, ओपन seat के लिए किया है, तो नीचे अमाउंट दो लाख पांच हजार रुपए दिखा रहा है। अब अगर मैं इसको टिक करता सिर्फ ऑल इंडिया के लिए तो यहाँ ग्यारह हजार रुपए दिखा रहा है। ये आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आएगा। अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी के हैं कैंडिडेट तो इसमें फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज लगेंगे। अदरवाइज मैंने ग्यारह हजार रुपए बता ही दिया है। और डिम्ड के लिए सभी की एक ही fees है दो लाख पांच हजार रुपए। तो ये कंडीशन हो गई आपकी सेलेक्ट counseling की ऑप्शन में। अगर आपने डीयू की जो application form भरते समय ये जो पिछले स्टेप्स में आपने एनसीटी दिल्ली से दिखाया था तो ये इसमें आप डीयू पर भी टिक कर दें, इसमें डीयू आईपी की seat पर भी टिक कर दें अगर आपने दिल्ली से इलेवेंथ ट्वेल्थ कर रखा है तो। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर आपने क्लिक करना है। तो सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है तो नेक्स्ट स्टेप आ गई कॉन्टैक्ट डिटेल। अब यहाँ पर आपको एड्रेस फिल करना है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल कर दें। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो इसमें सेम एज कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस पर क्लिक कर दें, नीचे परमानेंट एड्रेस वाले ऑप्शन पे ये आपका ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है आपको। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यस का यहाँ ऑप्शन चुनेंगे, यस पर क्लिक करने के बाद में आपके पास यहाँ प्रीव्यू आ जाएगा पूरे का। एक बार आप फिर से चेक कर लें इसको। यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करना होता है। फोटो आपकी वही आ जाती है जो आपने एनटीए के registration के टाइम में अपलोड की थी, वही फोटो यहाँ पर आती है। आप एक बार इसको चेक कर लें, चेक करने के बाद में इसको फाइनल सबमिट कर दें। तो जैसे ही आप इसको टिक पर, डिक्लेरेशन के टिक पर क्लिक करेंगे, सेव एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देंगे और यस पर क्लिक करेंगे तो आप फाइनल आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपने registration fees पे करनी है। यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपके पास ऑप्शन आ रहा है पे registration fees, तो इस पर क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद में आपके पास ऑप्शन आएगा ऑनलाइन पेमेंट पर आपने क्लिक करना है और I agree पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ आपकी डिटेल्स आ जाएगी। इसमें आपने कौन से बैंक से करना है, एचडीएफसी से तो करना है तो नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें, नहीं तो ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपने नेक्स्ट करना है। तो यहाँ पर आपके पास में तीन पेमेंट मोड हैं, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, डेबिट से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, वैलेट से कर सकते हैं, एयरटेल मनी से कर सकते हैं इसमें। तो इसमें यूपीआई का ऑप्शन भी है, कार्ड एंड डेबिट कार्ड में जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो यूपीआई का ऑप्शन भी मिलेगा, उससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट प्रोसीजर का आपको पता ही है। इसके बाद में हम बात करते हैं, इसमें जैसे ही आप पेमेंट कर देंगे, पेमेंट करने के बाद में पे नाउ पर क्लिक कर देंगे, जो आप जिसके एप्लीकेबल हैं उतनी आपकी fees कट जाएगी। इसमें fees कटने के बाद में आपका फॉर्म ये सबमिट हो जाता है। और सॉरी, थोड़ा सा यहाँ डिस्टर्ब हो गया था। आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है और सबमिट होने के बाद में आपके पास में पीडीएफ आ जाता है डाउनलोड के लिए। तो आप यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास पीडीएफ डाउनलोड का यहाँ ऑप्शन नहीं आता है तो इसमें कैंडिडेट प्रोफाइल लिखा है, उस कैंडिडेट प्रोफाइल पर क्लिक करके लेफ्ट साइड में कैंडिडेट प्रोफाइल है, उस पर क्लिक करके आप इस अपने application form का प्रिंट ले सकते हैं। तो ये इस प्रकार से प्रिंट आ जाएगा application form का। तो ये इस प्रकार से आप application form फिल कर सकते हैं। आपका यहाँ पर application form फिल हो चुका है। अब आपने यहाँ चॉइस फिल करनी है। अब इसमें चॉइस फिल कैसे करेंगे आप, इसका मैं नेक्स्ट में सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि किस प्रकार से आपने चॉइस फिल करनी है, क्या-क्या चॉइस फिल करते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से आप चॉइस फिल करके ये application form सबमिट करने के बाद में चॉइस फिल करके अपना अलॉटमेंट ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी इस फॉर्म के बारे में। वीडियो काफी लंबा हो चुका है, तो जो मैंने स्टेप बताए उसके अकॉर्डिंग आपने यहाँ पर registration अप्लाई कर देना है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।